Hello friends, welcome to my channel engineering tadka hindi tutorials. आज के इस वीडियो में मैं आपको Vedic Maths का Dhwajank method सिखाना चाहती हूँ। एट्थ क्लास की NCERT की मैथ्स का चैप्टर फाइव है Vedic Maths, उसमें Dhwajank का ये थर्ड क्वेश्चन है। इसमें तीन पार्ट्स हैं। मैं आपको ये भी करवा सकती हूँ, लेकिन मैं आपको एक एग्जाम्पल करवाऊंगी और उस सेम के सेम एग्जाम्पल जैसा मैं चाहती हूँ कि आप ये क्वेश्चन सॉल्व करो अपने आप। ये एग्जाम्पल करवा रही हूँ मैं आपको, पेज नंबर 66 का ये एग्जाम्पल 529 डिवाइडेड बाई 23 को किस तरीके से मैं Dhwajank method से सॉल्व करूँगी और उसी सेम मेथड से आपको एक्सरसाइज के क्वेश्चन जो मैंने दिखाया वो भी सॉल्व करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टेप वन, स्टेप वन आपको क्या करना होता है इस मेथड में, तीन कॉलम्स बनाने हैं, वन, टू और थ्री, एक, दो और तीन, ये तीन आपको कॉलम्स बनाने हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, सबसे पहले ये 529 डिवाइडेड बाय 23 का मतलब क्या होता है, ये क्या होता है, डिविडेंट होता है, जैसा कि आप लोगों को पता ही होगा। इसे हम बोलते हैं डिवाइज़र, और इनका जो डिवाइड करने पर जो आएगा, जैसे कि ये 529 को 23 से डिवाइड करने पर जो आता है वो होता है क्वेश्चंट, वो होता है क्वेश्चंट, और जो बचता है वो क्या, उसे हम बोलते हैं रिमाइंडर। ठीक है, तो Dhwajank method का स्टेप वन में आपको सबसे पहले क्या करना है, जो हमारा डिवाइज़र है, यहाँ पर हमारा डिवाइज़र क्या है, 23 है। ठीक है, इस डिवाइज़र को आपको टुकड़ों में तोड़ना है, पार्ट्स में तोड़ना है। कैसे, आपको यहाँ पर इसकी यूनिट डिजिट लिख लेनी है, ये थ्री मैंने यूनिट डिजिट लिख दी, और इसके थोड़ा सा आगे नेक्स्ट लाइन में आपको बाकी का पार्ट लिखना है बचा हुआ, यानी कि टू बचा है, बाकी का पार्ट ट्वेंटी थ्री में से थ्री यहाँ पर यूनिट डिजिट, और यहाँ पर क्या लिख लिया अपन ने, बाकी का पार्ट जो बचा है ट्वेंटी थ्री में यूनिट डिजिट थ्री के अलावा वो लिख लिया। ये जो थ्री यहाँ पर हम लिख रहे हैं इसको हम बोलते हैं Dhwajank, इस पार्ट को हम Dhwajank बोलते हैं, और ये पार्ट को हम क्या बोलते हैं, कार्डिनल, कार्डिनल, कार्डिनल बोलते हैं, सी से मैं इसको रिप्रेजेंट करूंगी, और इसको बोलते हैं Dhwajank. उसके बाद बात आती है डिविडेंड की। डिविडेंड को हमें क्या करना है, ये जो थर्ड कॉलम है, थर्ड कॉलम में आप डिविडेंड की यूनिट डिजिट लिख लीजिए, नाइन लिख लिया, और बाकी का जो पार्ट बचा है डिविडेंड का, यानी कि फाइव टू, वो आपको लिखना है बीच वाले कॉलम में यूं। आप ये ध्यान रखिए कि आप Dhwajank जो है अपनी मर्जी से ले सकते हैं, जैसे बड़ा नंबर होता है twenty three, two digit number ही है, और बड़ा नंबर होता तो आप जितने डिजिट Dhwajank लेते ना उतने ही डिजिट आपको डिविडेंड के भी यहाँ पर रखना है। यहाँ पर हमने Dhwajank एक डिजिट का है तो हमने क्या रखा है, यहाँ पर भी एक डिजिट ही रखना है, डिविडेंड की एक डिजिट ही रख सकते हैं और बाकी के पार्ट को सेकंड कॉलम में रखना है। तो ये हमारा होता है स्टेप वन इतना।
अब नेक्स्ट स्टेप, स्टेप टू में आपको क्या करना है, ये जो कार्डिनल है इस कार्डिनल से डिवाइड करना है इस सेकंड कॉलम के फर्स्ट डिजिट को। अगर ये, ये फर्स्ट ये जो डिजिट है यहाँ पर ये कार्डिनल से छोटी होती है तो जैसे डिवाइड में हम लेते हैं, जैसे ये है 52 का अगर डिवाइड होता हमारे 6 से तो एक डिजिट 5 है इसकी, एक अगर 52 को डिवाइड करना होता 6 से तो एक डिजिट इसकी 5 है, तो हम सिर्फ 5 को तो डिवाइड कर नहीं सकते, तो हम ये दो नंबर लेते ना, 52 लेते ना, तो 52 से जो छोटा आता है उसको कंसिडर करके, मतलब 52 को कंसिडर करके करते, सिर्फ 5 को डिवाइड नहीं करते ना। वैसे ही अगर यहाँ पर भी हो तो आपको जैसे यहाँ पर 6 होता तो आप 5 तो डिवाइड नहीं कर सकते 6 से, क्योंकि छोटा है 5 6 से, तो आप क्या लेते 52 पूरी डिजिट लेते, ये पूरी डिजिट को, पूरी, पूरा नंबर लेते ये, इस नंबर को आप 6 से डिवाइड करके देखते। लेकिन यहाँ पर हमारे पास 6 नहीं है, 2 है, ठीक है, तो 2 से 5 इजीली डिवाइड हो सकता है तो कर देते हैं। जब हम 2 से 5 को डिवाइड करेंगे तो क्वेश्चन हमारे पास क्या आएगा, 2 आएगा। यहाँ पर इस कॉलम में हमें क्वेश्चन लिखना होता है, ये रिमाइंडर का होता है, लेकिन कौन सा, फाइनल रिमाइंडर का होता है। 5 को हमने इस 2 से डिवाइड किया तो क्वेश्चन हमारे पास 2 आएगा, तो हमें यहाँ लिख देना है। और रिमाइंडर क्या बचेगा, 1 बचेगा, क्योंकि 2 2 ज़ा 4 होता है, रिमाइंडर क्या बचा, 1। अब वो जो रिमाइंडर आता है उस रिमाइंडर को हमें, ये 5 को हमने डिवाइड किया था ना, तो इसके थोड़ा सा आगे हमें वो रिमाइंडर लिख देना है यहाँ पर, ठीक है। ये वो रिमाइंडर है जो कि 5 को 2 से डिवाइड करने पर आया है और ये वो क्वेश्चन है, ठीक है। इतना काम हो गया हमारा। तो मैं आपके समझने के लिए यहाँ पर ये एरो लगा देती हूँ कि इन दोनों को हमने डिवाइड किया है, ठीक है, इन दोनों को हमने डिवाइड किया है, तो ये क्वेश्चन आया है और ये यहाँ पर इसका हमने रिमाइंडर लिख दिया। अब देखो स्टेप थर्ड में, मतलब इसके बाद क्या करना होता है, मैं आपको सीक्वेंस वाइज स्टेप्स बना के बता रही हूँ, आपकी जितनी मर्जी हो आप अपनी सहूलियत के हिसाब से स्टेप लिख सकते हो। मैं तो आपको इतने सारे स्टेप्स बनाकर इसलिए समझा रही हूँ ताकि आपको समझ अच्छे से आए कि इसके बाद मैंने क्या किया है, फिर कि मैंने क्या किया है, इसलिए मैं आपको अलग अलग स्टेप्स खुले खुले बना के बता रही हूँ और बार बार ये पूरी टेबल मैं बना रही हूँ। तो अब इसके बाद आपको क्या करना है, इसके बाद ये जो रिमाइंडर बचा ये और इसके बाद वाला नंबर, इसका आपको कॉम्बिनेशन बनाना है, यानी कि 1 2, ये एक नया नंबर बन गया। क्या नंबर बन गया ये, 1 2 12, ये एक न्यू नंबर बन गया, न्यू नंबर बन गया। इस न्यू नंबर से हमें न्यू डिविडेंड बनाना होता है, न्यू डिविडेंड बनाना है इससे। वो कैसे बनेगा, न्यू डिविडेंड बनाने के लिए हमें क्या करना होता है, न्यू डिविडेंड, न्यू डिविडेंड बनाने का फॉर्मूला हमारे पास क्या होता है, न्यू डिविडेंड बनाना है मुझे, इसके लिए मुझे क्या करना होगा, ये जो न्यू नंबर आया है यानी कि 12, इसमें से मुझे माइनस करना है। क्या माइनस करना है, जो हमारे पास लास्ट क्वेश्चन आया था, लास्ट क्वेश्चन जो आया था वो इनटू Dhwajank, यानी कि मुझे अब किससे किससे लिंक करना है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है और फिर जो आएगा वो ट्वेल्व में से, यानी कि इस न्यू नंबर में से माइनस कर देते हैं तो वो न्यू डिविडेंड बन जाता है। कर देती हूँ मैं, ट्वेल्व में से माइनस कर दूंगी, लास्ट क्वेश्चन मेरे पास अभी टू आया था इंटू Dhwajank यानी कि थ्री, तो ट्वेल्व माइनस थ्री टू जा सिक्स, यानी कि ट्वेल्व माइनस सिक्स मेरे पास क्या जाएगा, सिक्स। तो सिक्स अब मेरा न्यू डिविडेंड है, उसको मैं यहाँ पर लिख दूंगी कि यहाँ पर सिक्स। अब आपको नेक्स्ट स्टेप में आप क्या करोगे, इस सिक्स को आप डिवाइड करोगे टू से। सिमिलरली जैसे आपने फाइव को डिवाइड किया था टू से, फिर क्वेश्चन आया था उसको यहाँ लिखा था और रिमाइंडर को उसके आगे लिखा था, वैसे ही आपको सिक्स को यानी कि न्यू डिविडेंड सिक्स है, सिक्स को आपको डिवाइड करना है इस कार्डिनल टू से, जो क्वेश्चन आएगा वो हम यहाँ लिखेंगे और रिमाइंडर जो आएगा वो इसके बाद लिखेंगे, पीछे लिखेंगे। तो अब स्टेप फोर में मैं आपको फिर से डिटेल करके बता देती हूँ। हम्म, ये मैंने स्टेप फोर में वापस से यहाँ टेबल बना दी जो हमारी स्टेप थर्ड में लास्ट टेबल बनी थी, ठीक है, ये आ गया। अब इसके बाद हमें क्या करना है, फिर से सिक्स को किससे डिवाइड करना है, टू से, यानी कि कार्डिनल से। सिक्स को फिर से किससे करना है, कार्डिनल से डिवाइड करना है, ठीक है। डिवाइड करने पर जब मैं सिक्स को टू से डिवाइड करूंगी तो मेरे पास क्वेश्चन क्या आएगा, थ्री आएगा और रिमाइंडर मेरे पास क्या बचेगा, जीरो बचेगा। अब जब ये जो लास्ट डिजिट को हम डिवाइड कर रहे होते हैं ना, इसके बाद कोई और इस कॉलम में तो बची नहीं है सेकंड में, तो जब हम सेकंड कॉलम की लास्ट डिजिट को डिवाइड कर रहे होते हैं ना, उसके बाद सेकंड कॉलम में कोई भी डिजिट नहीं होती है यहाँ पर, तो हम उसके रिमाइंडर को क्या करते हैं, थर्ड कॉलम में शिफ्ट करके लिखते हैं, मतलब इससे पीछे लिखते हैं थोड़ा सा, लेकिन सेकंड कॉलम में नहीं करके थर्ड कॉलम में लिखते हैं। तो जीरो रिमाइंडर मैं यहाँ लिखूंगी। फिर से अब मेरे पास न्यू नंबर क्या बन जाएगा, जीरो नाइन, यानी कि नाइन जीरो नाइन से अब हमें न्यू डिविडेंड नहीं बनाना, क्योंकि थर्ड कॉलम में जब हम पहुंच जाते हैं तो हमें डिविडेंड नहीं बनाना होता है, बल्कि हमें, हमें रिमाइंडर बनाना है अब थर्ड कॉलम में, क्योंकि थर्ड कॉलम में रिमाइंडर ही है, तो लास्ट में हमें रिमाइंडर बनाना है। वो रिमाइंडर कैसे बनेगा, रिमाइंडर बनाना है इस स्टेप में, ठीक है। तो जैसे हम न्यू डिविडेंड का जो फॉर्मूला था कि ये वाला नंबर माइनस क्या करते थे हम, ये नंबर जो आता है यानी कि नाइन में से माइनस कर देते लास्ट क्वेश्चन इंटू Dhwajank, यही करते थे, तो हमारे पास न्यू डिविडेंड आ जाता था। तो वही फॉर्मूला तो वही लगाना है। लास्ट क्वेश्चन हमारा क्या था, थ्री था ना, लास्ट क्वेश्चन हमारा था थ्री इंटू Dhwajank हमारा है थ्री, तो नाइन में से नाइन गए तो क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। अब ये फॉर्मूला तो वही है न्यू डिविडेंड का, लेकिन जब थर्ड कॉलम में हम ये फॉर्मूले को अप्लाई कर रहे हैं तो वो रिमाइंडर आता है, न्यू डिविडेंड नहीं आता। ये जीरो जो है ये क्या है, रिमाइंडर है, डिविडेंड नहीं है न्यू, ठीक है। थर्ड कॉलम में हम जो ये परफॉर्म करते हैं ये न्यू डिविडेंड के लिए नहीं करते, इससे क्या आता है, रिमाइंडर आ जाता है।
और यही हमारा फाइनल रिमाइंडर होता है, यानी कि फाइनल रिमाइंडर हमारा जीरो और ये जितना भी क्वेश्चन आया हुआ है ये हमारा फाइनल क्वेश्चन हो जाएगा। यानी कि 529 को जब हम 23 से डिवाइड करेंगे तो Dhwajank method से हमने डिवाइड किया इसे तो हमारा क्वेश्चन 23 आएगा और रिमाइंडर क्या बचेगा, जीरो। आप नॉर्मल डिवाइड करके भी चेक कर सकते हैं आपका आंसर सही आया है कि गलत। अगर आपको समझ आया हो, पसंद आए वीडियो तो प्लीज़ लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और शेयर करना लोगों के साथ ये वीडियो प्लीज़। और पीडीएफ अगर आपको चाहिए, पूरा डिस्क्रिप्शन मैंने इसमें डिस्क्रिप्शन के नोट्स बनाती हूँ मैं पूरा इस तरीके से सारे, आपको हर एक चीज़ इसमें लिखी हुई है। अगर आपको पीडीएफ चाहिए इसकी तो आप डाउनलोड कर सकते हैं इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स से। और एक और चीज़, Dhwajank method में एक केस ऐसा भी आता है जहाँ पर यहाँ पर माइनस आ जाता है, तो उस केस में हमें क्या करना होता है, ये मैं इसके जस्ट बाद ही ये वीडियो बना रही हूँ और ये NCERT के बुक का क्वेश्चन नंबर थर्ड का फर्स्ट एक्सरसाइज फाइव जो है उसके क्वेश्चन नंबर थर्ड Dhwajank वाले का फर्स्ट और सेकंड पार्ट जो है क्वेश्चन वो इसी के ऊपर बेस्ड है, वो माइनस वाला आएगा। तो इससे जस्ट वीडियो बाद में आपको वो माइनस वाले का मेथड बता रही हूँ, क्योंकि ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी अगर मैंने अभी इसमें ही बता दिया तो।